तो में हम बिहार बोर का English book part one radiance class चिक्स का यह lesson पाचवा हम जानेंगे इसका हम हिंदी मिनिंग जानेंगे और इसका हम इससे पहले वाले सारे वीडियो का solution हमने कर चुका है सारे chapters का आप इसको लाइक कर दीजिए और सब्सक्राइब कर लिजिए क्योंकि आने बाली सभी लडियां और महिला चूडियों के बहुत सोकीन होते हैं pay can you give reasons for their liking, give means देना, reason means कारण, like means पसंद करना, क्या आप उनके पसंद के कारण को बता सकते हैं उनके पसंद निकाँ, मतलब वह चूड़ी को क्यों पसंद निकरते है देखिये, Enjoy this poem about bangles, about means के बारे में, मतलब Enjoy this poem, poem means कविता, about bangles, It has been composed, composing means होता है या लिखना या उनके दरवा प्रस्तूत करना, स्रोजनी नाइडू नाइट एंडिया बोला जा रहा है कि चुर्यों के बिशेव पर इस कविता को इंज्वाइ कीजिए पढ़िए जिसे भारत की बुलुल कही जाने वाली स्रोजनी नाइडू ने लिखा है नाइट एंगल भारत की बुलुल कही जाने वाली स्रोजनी नाइ समझेंगे उसके बाद इसका मेरिशना नहीं कर देंगे बैंगाल सेलर आर वी हुर आवर साइनिंग लोर्ग से टूदा टेंपल फेर मतलब हम चूरी बिक्रेता है हम अपने चमकतार बोज को ढोते हुए मंदिर के पास मेले तक ले जाया करते हैं मंदिर के पास मेले तक ले जाया करते हैं तेंपल मिंस मंदिर हूँ विल बाइ इस डिलिकेट ब्राइट रेंबो टिन्टेट सर्कल्स ओफ लाइट हूँ मतलब कौन बाइ मिंस खरीदन उसके बाद डिलिकेट डिलिकेट मिंस कोमल या सूकुमार ब्राइट, ब्राइट मिन्स चमकीला, रैनबो मिन्स इंद्रधनूस, टिंटेड, देखिए, टिंटेड मिन्स होता है, कलरफुल या सरकल मिन्स गोल, लाइट मिन्स परकास, who will buy this delicate bright rainbow tinted circles of light, कोन खरीदे गा इन कॉमल इंद्रधनूस जैसे रंग वाली गोल गोल चुर्ड्यों को, कौन खरीड़ेगा कोन खरीड़ेगा इन कोमल जंब के लिए इंदरधनुस जएसे रंगवाली गोल गोल चूड़ियों को लस्टर्श टोकन्स औरी रेडियंट लिव्स फॉर हैपी डावट्रस एंड हैपी वाइब्स तमझते हैं लस्टर्श ।ोखन्स और रेडियंट radiant होता है दिप्तमां किरने क्रचσα प्रबाने वाला या आनध से पर्फवुलित करने माल तह बियर्त होगा यह जो चूडयां है यह चमकदार है औहeto चूडयांज है यह चमकदार है और यह फजट for a maiden's wrist silver and blue as the mountain mist समझते हैं some means कुछ some are meet means मिलना उसके बाद maiden means युक्ति या बाली का या कुमारी तन्या ठीक है wrist means कलाई, silver means चांदी, blue means नीला, mountain means आपको पता है पहार या परवर, उसके बाद है mist, mist means कोहरा या धुंद some are meet for a maiden's wrist, silver and blue as the mountain mist अब यहां पर इसका अर्थ हो जाएगा कि कुछ चुरियां कुमारी कन्याओं की कलाईयों के लिए कुछ चमतगा चमकदार और निले रंकी है जो पहार पर धुंद हो कुछ निले रंकी है जिसे पहार पर धुंद हो आगे दिखिए समार्फ लाइक दा बर्ड धेट ड्रेम अनदा ट्रेंक्विव द्रो आप ऊडब लेंड एस्ट्रीम से जहरना होता है लेकिये समार्फ लाइक दा बजुद डुल डर्रीम इसका अर्थ हो जाएगा कुछ चूडियों कुछ चूडियां आइसी भी है जो सपना देखने वाल कल्यों की तरह जो सपना देखनेवाली रब्लूम डेट्लिब्स लिभडग्लद ग्लोरी और लेख कुछ तो चोड़ियां की तरह चतक लाल रंग होती है जो कि टूटकर गिर जाती है लबजात पत्तियों के आगवन के लिए जो स्वक्ष और चमतगार होते हैं तो इस वीडियो में हमने इस चप्टर का हिंद यार्थ जाना जिनका राइटर है स्जरोजनी नाइडू चल लगे तो लाइक कर दीजिए परसमतर दूसरे वीडियो में जानेंगे उसका अलग प्लैलिस्ट है फिए अच्छेंगे तो लाइक कर देजिए सब्सक्राइब